करते थे जागते रहो जागते रहो अब चौकीदार पूरे हिंदुस्तान के सरकारी बैंकों का पैसा अमीरों को दे के कहते हैं भागते रहो भागते रहो भागते रहो हम तो सोचे थे चौकीदार निकलेगा चौकन्ना यह निकला बिल्कुल निकम्मा और आज मोधी साफ जा पारहिंए इत्वान जाया कै यह मोटों से भाग यह अब दो करो नोकरियों की बात नहीं होती अब गंगा साफ करने की बात रही नहीं हो रही उन 304 सजनकलप गात नहीं हो रही 15 लाख रूपई को गरीड एप डालने थे उन की बात नहीं हो रही अब राष्ट्रवाद की शरण में चले गए हैं मोदी जी और राष्ट्रवाद यह कह सकते हैं राष्ट्रवाद जिन्हों ने सारी सरकारी कंपनियां मारके अंबानी और अडानी को लुटा दी मैं दंके की चोट पे कहता हूँ कि इन्होंने बी एस एनल को मारके पांच लाग पचास हजार करोड रुपे की कंपनी का जो कॉंट्रेक्ट है फोर जी जो सरकारी कहना चाहिए था सरकार को मुनाफ़ाना चाहिए था वो जियो दंदनादन को दे दिया और फोटो के चाहिए एडविटिस्मेंट की दंदनादन दंदनादन नोट बंदी रात को अनौन्स की सबेरे पे टीम के साथ फोटो के चाहिए आज मोदी जी को ब था तुम्हारे साड़े चान में 35 laq करोड करजा बरादियक फ़्ले एक साल में औसतन साठ से सबतर हुष करोड रुपया करजा बरता था अब तुम्हारे इस कारेकाल में 6 ₧ 2 त्रती साल भारत के सर पर तरजा बर्ड़ रहा है कि तुमने बड़ी बड़ी संस्थाइं DRDO, HAL, जो फाउज के निर्वान के लिए मशूर मानी जाती थी, जिन्होंने प्रिच्वी बनाई, जिन्होंने आकाश बनाई, यह सब मजाल्ज हैं, जिन्होंने अगनी बनाई, उन के हक को मारके साथ साथ हजार करोड के कांट्रेक्ट तुमने अमबानी और एदानी को दे दिये, मिसाइल बनाने के कांट्रेक्ट तुमने अमबानियों को दे दिये, एदानियों को दे दिये, तुमने इनको 1240 एकर जमीन, 40 करोड की थी, सीमेंट पलांट लगाने के लिए और इन्होंने 5,000 करोड की बेच दी बगैर सीमेंट प्लांट लगाए तुम इन बातों से मुकरते हो 17,000,000 करोड रुपया NPA हो गया है कि सरकारी बैंकों का पैसा लेके अमीर भाग गये सुप्रीम कोट ने बाजू मरोड के सारा शिरी से पैसे लिये वापिस सुप्रीम कोट नहीं अम्बानी को घुरा अम्बानी ने 5,000 करोड वापिस किये या बात है कि 17,000,000 करोड रुपय लेके ये चले गए सिर्फ सरकारी बैंक की है प्राइवेट बैंक से 10% रुपया गया है दोनों पाटियों ने करजे माफ किये हैं तुमने अमीरों के 3,25,000 करोड माफ किये इंसेंटिम के नाम पे और कॉंगरस ने 22,000 करोड रुपया गरी पिसानों का माफ किया है तुम बात करते हो राश्टर भक्ती की यह आंक्रे है मेरे पास मुदी साथ यह आंक्रे है मेरे पास पे टियम मुनाफे में SBA डूब रहा है जियो मुनाफे में PSNL डूब रहा है प्राइवेट एरलाइन मुनाफे में और इंडियन एरलाइन डूब रही है तुम बता दो तुम ही कहते थे थे ना ना खाऊंगा ना खिलाऊंगा अरे चम के खाया और डट के खिलाया तुमने ठोक के लूटा और किसी में विरोध किया तुमने डट के कूटा तुमने लोग तंतर को डंडा तंतर बना दिया खुंडा तंतर बना दिया प्रोल तंतर बना दिया है तंतर बना दिया भै के ऊपर राज कर रहे हो तुम है पहले हिंदुस्तान गोरे अंग्रेजों से लड़ा था तो इस देश को डिवाइड करते थे और राज करते थे और ये देश वोट डालेगा काले अंग्रेजों से मुक्त होने के लिए उन्हें इस देश को अमीरों का गुलाम बना दिया 99% घरों के बार चोकिदार नहीं खड़ा होता है नहीं अभी मेरी बोलने की बार ये गुरू पहले ये दवाब दें ये जवाब दें इन बातों का इन बातों का कोई जवाब हो तुमने और तो और जो नौकरियां भी थी उनका ठेका भी अंबानियों को हजारों लोग बेरुजगार के शिकार हो गए हजारों लोग परोड़ों लोग एक करोड़ दस लाख नौकरियां गई तुमने का मेरी 8.2 GDP है और नौकरी 8.2 GDP में सिरफ 8 लाग पांच साल में तुमने का था दो करोड़ एक साल में और ये कैसे हो गया कि चाइना की GDP 6.2 है और शाइना 65 मिलियन जॉप दे रहा है पांच साल में एक दिन में 35 हजार नौकरी दे रहा है और वो भी तुम वहां से मैनुफेक्चरिंग करा रहे हो अरे कहां की राष्टर बगती है तुमारी देश को बांट रहे हो मंदिर के नाम पे मस्जिद के नाम पे साउज को तु सब्सक्राइब देश मुख जी ने दिया अब आतंकी हमले होते हैं तो तुम वोट मांगते हो चैये तुम्हारी राष्ट्र भक्ती है आओ मोदी साहब मैदान में आके लोगों को भटकाओ मत मुद्दों से परिमत करो आकर नुरोजगार की बात करो ना मंदिर की बात हो न ना राम मिला ना रोजगार मिला हर मोबाइल चलाता हुआ एक बेरोजगार मिला और आज मैं तंके की चोट पे आपको कह रहा हूं तुझे फकीर कहूं या गंगा पुझे फकीर कहूं या गंगा पुझे भाशनवीर कहूं या तंगा अरे तेरे रूप अनेख है भाईया तु पहरूपिया रंग बिरंगा बहरूपियो हो मुखोटा उतर गया है पुरे प्रहमांद में शोर है जमीर पे ही नहीं आकाश और पाताल में भी चौकिदार चो तुमने लूट डाले सरकारी कंपनिया तुमने बंद कर दी और अब तुम राष्ट्रवाद की शरण में जाते हो भक्तों को लगता है कि 2014 के पहले हिंदुस्तान था ही नहीं एक रेलवे स्टेशन था और एक चाई की दुकान थी मोदी जी ने खोद के निकाला हिंदुस्तान जब तुम पैदा नहीं हुए थे तो संबिदान रच दिया था मेटकर साब में जब तुम चड़ी में थे मोदी साब तो यहां चले गए थे अंतरिक्स में बाखरा डैम बन गया था ग्रीन ने रवलुशन आ गई थी वाइट रवलूशन आ गई थी अपन्द करो अपना कुड प्रचार और ना जाओ अब तुम शरन में राष्ट्रवाद के क्योंकि तुम राष्ट्र विरोधी हो राष्ट्रभत किसी तरह से भी नहीं हो तुम बताया कि गाजू कांदी ने